अगर आपको चाय के साथ स्नैक्स खाना पसंद है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। तो स्किप किए बिना वीडियो को पूरा देखें और ये टेस्टी सा स्नैक्स आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा सौंधा सौंधा सा लगता है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा क्रिस्पी सा स्नैक्स बनाने के लिए हमने लिए हैं ब्रेड के स्लाइस। जितना ज़्यादा आपको नाश्ता बनाना हो ब्रेड की स्लाइस उतनी ले लें। इसे हम अपने मनपसंद शेप में कट करेंगे। मैंने डिब्बे का ढक्कन लिया है, आपके पास जो अच्छा सा खूबसूरत सा डिब्बे का ढक्कन हो उसको ले लीजिए और उसी से इस ब्रेड को कट कर लेंगे। तो इसके ऊपर रखेंगे, इसको हल्के हाथ से दबाएंगे और ये जो ब्रेड की डिजाइन बन रही है उसको हम निकाल लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमें ब्रेड की स्लाइस कट कर लेना है। अगर आपके पास कोई मोल्ड है तो आप उस तरीके से कट कर सकते हैं। जो भी आपको मनपसंद शेप में कट करना हो कट कर ले। अगर कोई भी मोल्ड नहीं है, कोई भी ढक्कन आपको नहीं मिल रहा है तो आप सिंपल से इसे चाकू से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लें। सारे ब्रेड को हमने इस तरीके से कट कर लिए हैं। अभी हम मिक्सिंग बाउल में चार चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर लेंगे, दो चम्मच के करीब मैदा लेंगे, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स अच्छे से टेस्ट के लिए, नमक डालेंगे स्वादानुसार। इसमें अच्छा सा सौंधा बनाए इसके लिए सफ़ेद तिल डालेंगे। सफ़ेद तिल दो चम्मच के करीब डालें, इससे ये स्नैक्स बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। थोड़ी सी हरी धनिया की पत्तियां डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए पतला सा बैटर तैयार करेंगे। बैटर ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। ब्रेड डिप करने पर उसमें अच्छे से चिपक जाना चाहिए, बस इतना गाढ़ा होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये ना बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। बिल्कुल इसी तरीके से ये बैटर तैयार कर लेंगे। अब हमने जो ब्रेड की स्लाइस कट करके रखा हुआ है, एक एक स्लाइस को उठाएंगे, इसको हम इस बैटर में डिप करेंगे और फटाफट से गर्मा-गर्म तेल में डाल देंगे। एक एक ब्रेड की स्लाइस को उठाते जाएं, इसको बैटर में डिप करें और गर्मा-गर्म तेल में डालते जाएं। एक बैच में जितने भी स्नैक्स आ जाएं उतने डालें। गैस के फ्लेम को मीडियम रखें। जब ये हल्के हल्के से सुनहरे होने लगे तो गैस के फ्लेम को एकदम लो कर दें। लो फ्लेम में बनाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी से बनते हैं। ये स्नैक्स बनाकर आप हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि ये एकदम क्रिस्पी से होते हैं और बहुत ही सौंधे सौंधे से लगते हैं। ये बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और देखने में लाजवाब। तो आप इस तरीके से इसे ट्राई कर सकते हैं, बिना आलू के, बिना किसी झंझट के, सिंपल तरीके से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा सौंधा सौंधा सा स्नैक्स।
बन करके तैयार है। आप देख सकते हैं ये सुनहरा सुनहरा सा हो गया है। अलट पलट कर हमने इसको एकदम क्रिस्पी होने तक डीप फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। बहुत ज़्यादा सुनहरा भी नहीं करना है, नहीं तो टेस्ट गड़बड़ हो जाएगा। तो ऐसे हल्का हल्का सा सुनहरा रहे तभी निकाल लें। आप देख सकते हैं ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी से लग रहे हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। इसमें जो तिल लगी हुई है इससे इसका सोनापन बढ़ जाता है और ये खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे गर्मा गर्म खाएंगे तो भी अच्छे लगेंगे और ठंडा होने पर खाएंगे तो भी अच्छे लगेंगे। यूँ तो आप इसे चाय के साथ ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे केचप या अपनी मनपसंद चटनी के साथ भी खाएंगे तो भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप भी फटाफट से ये लाजवाब से स्नैक्स बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये लाजवाब से स्नैक्स कितने ज़्यादा पसंद आए। हेल्दी है, टेस्टी है, मज़ेदार है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आगे भी ज़रूर शेयर कीजिए। दोस्तों आपको ये ब्रेड से बने हुए लाजवाब से सौंधे सौंधे से स्नैक्स बनाने के वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।